गुस्से में लाल ना कर ये गोरे गोरे गाल।
दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, कभी खुशी कभी गम और माय नेम इज खान जैसी बेहतरीन फिल्मों में चार चांद लगाने वाली इस अदाकारा ने मात्र 16 साल की उम्र में बतौर लीड एक्ट्रेस बॉलीवुड में डेब्यू किया था।
तेरे ख्वाबों में जो आए, आके मुझे छेड़ जाए।
तब उन्हें फिल्मों की कोई समझ नहीं थी, इसीलिए उस फिल्म में उनका कॉन्ट्रैक्ट उनकी मां ने साइन किया था। उनकी मां और नानी अपने जमाने की मशहूर अदाकारा थीं, लेकिन वो हीरोइन बनना नहीं चाहती थी, इसीलिए उन्होंने एक्टिंग की कोई ट्रेनिंग नहीं ली। इसके बावजूद उन्होंने अपनी एक्टिंग का लोहा मनवाया और इंडस्ट्री में अपनी अलग छाप छोड़ी।
चांद सिफारिश जो करता हमारी, देता वो तुमको बता।
दर्शकों के बीच उनका इतना क्रेज था कि स्क्रीन पर आते ही फैंस उन पर से अपनी नजरें नहीं हटा पाते थे। उनका अंदाज बॉलीवुड में सबसे जुदा है।
का ये दिल सांस थमने लगी, ओ क्या ये मेरा पहला।
दमदार एक्टिंग के अलावा वो अपने चुलबुले स्वभाव के लिए भी जानी जाती हैं और उन्हें इंडस्ट्री की सबसे मुंहफट और बिंदास एक्ट्रेस कहा जाता है।
मैं तो रुखसार से कहने वाली हूँ कि मुझे अशफाक मियाँ बहुत पसंद आए।
एक्सक्यूज मी, कौन?
इनकी लव स्टोरी भी किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं है। एक एक्टर के साथ पहले इनकी तकरार हुई थी, फिर दोस्ती, फिर प्यार और फिर शादी।
तुम्हें है पता बेवफा हम नहीं थे तुम्हें।
लेकिन क्या आप जानते हैं कि शादी से पहले वो किसी और एक्टर से प्यार करती थी, जिसकी वजह से उनके पति उस एक्टर से हमेशा नफरत करते रहे। और क्या आपको पता है कि वो दो बार मिसकैरेज के दर्द से गुजर चुकी हैं और एक बार एक एक्सीडेंट के कारण इनकी याददाश्त चली गई थी और वो अपने पति को भी पहचान नहीं पा रही थी। और आपको ये जानकर और भी आश्चर्य होगा कि इनकी जिंदगी में एक वक्त ऐसा भी आया जब वो अपने पति के एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के कारण उनको तलाक देना चाहती थी।
सूरज हुआ मध्यम, चांद जलने लगा, आसमां।
आखिर कौन है ये अदाकारा जिन्होंने बहुत ही कम समय में अपने एक्टिंग का लोहा मनवाया और इंडस्ट्री में अपनी अलग छाप छोड़ी?
मेरे सनम मुझको तेरी कसम।
इस वीडियो में आज मैं इसी अदाकारा काजोल के बारे में विस्तार से बताने जा रही हूँ, जिन्होंने 90 के दशक में एक से बढ़कर एक फिल्में दी हैं, लेकिन उनका जीवन काफी उतार चढ़ाव भरा रहा। नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी दोस्त और होस्ट स्तुति और आप देख रहे हैं फिल्मों, गीतों और फिल्मी हस्तियों के बारे में जानी अनजानी जानकारियां देने वाला चैनल क्लासिक एरा।
दोस्तों, 5 अगस्त 1974 को मुंबई में पैदा हुई काजोल एक्ट्रेस तनुजा और डायरेक्टर शोमू मुखर्जी की बेटी हैं। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि काजोल का नाम उनके पिता मर्सिडीज रखने वाले थे। इसके पीछे भी एक अहम किस्सा है कि काजोल के पिता ने कहा कि जब मेरी मर्सिडीज की कार अपने बच्चे के नाम पर लॉन्च हो सकती है, तब मेरी बेटी का नाम मर्सिडीज क्यों नहीं हो सकता। लेकिन उनकी माँ ने इस नाम को रखना पसंद नहीं किया और फिर इनका नाम काजोल पड़ा। बचपन से ही काजोल बेहद शरारती और जिद्दी थीं। कम उम्र में ही काजोल के पेरेंट्स अलग रहने लगे। ऐसे में उनकी परवरिश नानी शोभना समर्थ ने की। शोभना समर्थ भी अपने जमाने की मशहूर अदाकारा थी। काजोल अपनी माँ के साथ महालक्ष्मी एरिया में रहती थी, जबकि उनके पिता सांता क्रूज में रहते थे। उम्र बढ़ी तो काजोल रोज अपने पिता से मिलने लोकल ट्रेन से सांता क्रूज जाती थी। काजोल की शुरुआती पढ़ाई पंचगनी के सेंट जोसेफ कॉन्वेंट स्कूल में हुई। वो स्कूल में पढ़ाई से ज्यादा Dance में ध्यान दिया करती थी। काजोल कभी अपनी मां तनुजा और नानी शोभना समर्थ की तरह हीरोइन नहीं बनना चाहती थी, लेकिन स्कूल की छुट्टियों की बोरियत से बचने के लिए वे अक्सर अपनी मां तनुजा के साथ फिल्म की शूटिंग के सेट पर और फिल्मी पार्टियों में चली जाती थी, लेकिन वो कभी फिल्मों में नहीं आना चाहती थी। और वो इसलिए था क्योंकि उन्होंने अपनी माँ को सुबह सात बजे से लेकर रात के दस बजे तक और कभी-कभी तो दो बजे रात को घर लौटते देखा था। उसी वक्त उन्होंने ये तय कर लिया था कि वो फिल्म इंडस्ट्री में नहीं आएंगी। लेकिन तनुजा हमेशा से चाहती थी कि पिछली तीन पीढ़ियों की तरह काजोल भी हीरोइन बने। उनकी ना शोभना समर्थ तो अपने जमाने की मशहूर अदाकारा थी ही, उनका पूरा पैतृक परिवार भी बॉलीवुड से जुड़ा रहा। उनके पिता के भाई जॉय और देव मुखर्जी भारतीय फिल्म निर्माता थे, तो वहीं उनके दादाजी एक फिल्म मेकर थे। उनके चचेरे भाई बहनों में रानी मुखर्जी, शर्बानी मुखर्जी और मोहनीश बहल शामिल हैं, जो कि फिल्म जगत में सक्रिय हैं। उनके चचेरे भाई अयान मुखर्जी बॉलीवुड के प्रसिद्ध निर्देशक हैं। लेकिन काजोल की हीरोइन बनने में कोई दिलचस्पी नहीं थी। उनकी मर्जी के खिलाफ मां तनुजा ने उन्हें लॉन्च करने के लिए एक फिल्म बनाना शुरू किया। ना चाहते हुए भी काजोल हीरोइन तो बनी, लेकिन ये फिल्म रुक गई। उसके बाद एक दिन स्कूल ब्रेक के दौरान काजोल अपनी एक करीबी दोस्त के साथ फोटोशूट करवाने पहुंची थी। काजोल को देखकर मेकअप आर्टिस्ट ने उनका भी मेकअप कर दिया। कुछ समय बाद जब काजोल नखरे करने लगी तो उनकी मां तनुजा स्टूडियो पहुंच गईं। उनके कहने पर काजोल को मेकअप पूरा करवाना पड़ा और ऐसे उनका फोटोशूट हो गया। उनका फोटोशूट गौतम राज अध्यक्ष ने किया था, जो उस समय फिल्म बेखुदी के स्क्रीन प्ले में काम कर रहे थे। उन्हें काजोल का चेहरा इतना पसंद आया कि वो उनकी तस्वीरें लेकर फिल्म बेखुदी के डायरेक्टर राहुल रवैल के पास गए। उन्हें भी काजोल पसंद आ गई और वे सीधे उनके साथ तनुजा के घर पहुंच गए। काजोल कभी भी हीरोइन नहीं बनना चाहती थी। ऐसे में जब राहुल रवैल उनके घर पहुंचे तो उन्होंने ऑफर ठुकराने का मन बनाया हुआ था। जब वो गए तो काजल ने ये सोचकर मन बदल लिया कि स्कूल की छुट्टियां चल रही हैं और कोई काम भी नहीं है, क्यों ना छुट्टियां काटने के लिए एक फिल्म कर ली जाए, शूटिंग होगी और फिर स्कूल शुरू हो जाएगा।
इस विचार के साथ काजोल ने फिल्म करने के लिए हामी भर दी। इस तरह काजोल ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत महज 16 साल की उम्र में ही कर दी थी। लेकिन काजोल की debut film Bekhudi box office पर बुरी तरह फ्लॉप हो गई, लेकिन उनके कॉन्फिडेंस और एक्टिंग ने हर किसी का दिल जीत लिया। आलोचकों को भी उनका अभिनय बेहद पसंद आया। उसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे में काजोल अब्बास मस्तान की फिल्म बाजीगर में नजर आई। इस फिल्म में उनके साथ शाहरुख खान और शिल्पा शेट्टी भी थे। काजोल की ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई और फिल्म में लोगों को शाहरुख काजोल की जोड़ी बेहद पसंद भी आई।
बाजीगर ओ बाजीगर, तू है बड़ा जादूगर।
लेकिन काजोल की अगली कुछ फिल्में जैसे उधार की जिंदगी और गुंडा राज फ्लॉप हो गई। उन्नीस सौ चौरानवे की फिल्म ये दिल लगी उनके करियर के लिए ब्रेक थ्रू साबित हुई।
देखो जरा देखो बरखा की झड़ी, तन को भिगोए बूंदों की लड़ी, मौसम सुहाना।
फिर अगले साल उन्नीस सौ पंचानवे में काजोल ने दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे और करण अर्जुन में काम किया। दोनों ही फिल्में सुपरहिट रहीं। फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे के लिए काजोल को फिल्म फेयर के बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड से सम्मानित किया गया।
जाओ दिल दीवाने।
उन्नीस सौ सत्तानवे में उन्होंने कुछ कुछ होता है और गुप्त जैसी कुछ बेहतरीन फिल्में की। फिल्म गुप्त में काजोल एक नकारात्मक किरदार में नजर आई थीं और उनके किरदार को लोगों ने बेहद पसंद किया था। इतना ही नहीं, उनके इस रोल के लिए उनको फिल्म फेयर के best in negative role award से सम्मानित भी किया गया था। वहीं बेस्ट फ्रेंड करण जौहर की डॉक्यूटोरियल डेब्यू फिल्म कुछ कुछ होता है में काजोल ने टॉम बॉय अंजलि का रोल प्ले किया था। लेकिन फिल्म के गाने हाय हाय रे हाय ये लड़का की शूटिंग के दौरान काजोल के साथ बड़ा हादसा हो गया था। दरअसल एक सीन के दौरान उन्हें शाहरुख खान के साथ साइकिल चलाते हुए उनको छेड़ना था। काजोल शॉट दे ही रही थी कि वो चलती साइकिल से मुंह के बल नीचे गिरी और बेहोश हो गईं। जब काजोल उठी तो उनकी याददाश्त जा चुकी थी, ना वो खुद को पहचान रही थी, ना शाहरुख, करण और दूसरे लोगों को। हालांकि धीरे-धीरे उनकी याददाश्त वापस आ गई।
हाय रे हाय ये लड़का, हाय हाय रे हाय, करता नादानियां क्यों पूछो।
साल 2001 में फिल्म कभी खुशी कभी गम के बाद काजोल ने फिल्मी दुनिया से एक लंबा ब्रेक ले लिया। साल 2006 में एक बार फिर उन्होंने फिल्म फना से अपनी धमाकेदार वापसी की। फिल्म फना में काजोल एक अंधी लड़की की भूमिका में नजर आई थीं, जिसे कश्मीरी आतंकवादी से प्यार हो गया था। इस फिल्म में उनके ऑपोजिट आमिर खान नजर आए थे। फिल्म सुपरहिट हुई और साथ ही एक और Filmfare award for best actress Kajol की झोली में आ गिरा।
जिद है अब तो है खुद को मिटाना, होना है तुझ में फना।
काजोल की पर्सनल लाइफ की बात करें तो उन्होंने एक्टर अजय देवगन से शादी की। हालांकि काजोल अजय का पहला प्यार नहीं थी। काजोल से पहले अजय रवीना और करिश्मा कपूर को डेट कर चुके थे। इधर काजोल की शादी से पहले ही शाहरुख खान संग उनके अफेयर की बात सुर्खियों में थी।
यही कारण है कि ये दोनों एक साथ जिस भी फिल्म में नजर आए, इनकी जोड़ी ने धमाल ही किया। लेकिन शादी के बाद दोनों की दोस्ती में दूरियां आ गईं, क्योंकि इस अफेयर के कारण अजय देवगन शाहरुख खान से बेहद नफरत करते थे। हालांकि अब वो दोनों फिर से अच्छे दोस्त हैं। बात करें काजोल और अजय देवगन की, तो काजोल और अजय देवगन की पहली मुलाकात उन्नीस सौ पंचानबे में रिलीज हुई फिल्म हलचल के सेट पर हुई थी। काजोल हमेशा से ही बातूनी थी और अजय शर्मीले और अकेले अलग थलग रहने वाले इंट्रोवर्ट। जब पहली बार काजोल ने अजय को देखा तो वो सेट के एक कोने में बैठकर सिगरेट पी रहे थे। काजोल ने सेट पर चिल्लाकर पूछा, मेरा हीरो कौन है? किसी ने जवाब दिया कि वो कोने में बैठा है। जब पता चला कि वो ही इनके हीरो हैं तो उन्होंने अपने साथ खड़े शख्स से कहा, कोई हीरो नहीं मिला। काजोल ने अपने दोस्तों से उनकी काफी बुराई की। उस समय काजोल पहले से ही एक रिलेशनशिप में थी और अजय का नाम भी करिश्मा कपूर के साथ जुड़ा हुआ था, लेकिन देखते ही देखते दोनों में दोस्ती हो गई। समय बीता और दोनों एक दूसरे के साथ ज्यादा समय बिताने लगे। दोनों ने कभी एक दूसरे को प्रपोज नहीं किया, लेकिन दूसरी फिल्म गुंडा राज तक दोनों समझ चुके थे कि अलग रहना मुमकिन नहीं है। दोनों करीब चार सालों तक सीक्रेट रिलेशनशिप में रहे। काजोल साउथ बॉम्बे में रहती थी और अजय जुहू में। ऐसे में दोनों का ज्यादातर समय कार में ही बीतता था। एक दिन अचानक ही दोनों ने शादी करने का फैसला कर लिया। जैसे ही ये बात काजोल के घर वालों को पता चली तो पिता ने इससे इनकार कर दिया। वो नहीं चाहते थे कि महज 25 साल की उम्र में अपने उभरते करियर को छोड़कर काजोल शादी कर लें, क्योंकि शादी के बाद लगभग सभी एक्ट्रेसेस का करियर बर्बाद हो रहा था। जब पिता नहीं माने तो काजोल ने गुस्सा होकर चार दिनों तक उनसे बात नहीं की। आखिरकार पिता को काजोल की जिद के आगे झुकना ही पड़ा। काजोल और अजय दोनों ही लाइमलाइट से दूर रहना पसंद करते हैं। ऐसे में दोनों ने मीडिया को दूर रखने के लिए शादी का गलत पता बताया। मीडिया दोनों का कहीं और इंतजार कर रही थी, लेकिन दोनों ने अजय देवगन के घर पर ही शादी कर ली। शादी के बाद काजोल की फिल्म दिल क्या करे रिलीज हुई, जो फ्लॉप रही। उसी साल हम आपके दिल में रहते हैं रिलीज हुई, जो हिट साबित हुई। अगले साल 2001 में रिलीज हुई काजोल की फिल्म राजू चाचा और कुछ खट्टी कुछ मीठी दोनों फ्लॉप रही। लेकिन उसी साल रिलीज हुई उनकी फिल्म कभी खुशी कभी गम सुपरहिट रही और पंजाबी अंजलि बनने के लिए उन्हें तीसरा बेस्ट एक्ट्रेस का फिल्म फेयर अवार्ड मिला।
हेलो जी।
हम्म।
हम्म। ओ जी, अगर ये दोनों दोस्ती कर सकते हैं तो हम दोनों।
लेकिन इस फिल्म की शूटिंग के दौरान फिर से उनके साथ एक हादसा हो गया। कभी खुशी कभी गम के गाने सूरज हुआ मध्यम की शूटिंग इजिप्ट में हुई थी। काजोल को बड़े-बड़े पत्थरों पर साड़ी लहराते हुए डांस करना था, लेकिन ऐसा करने पर वो गिर गईं।
सूरज हुआ मध्यम, चांद जलने लगा,
उस समय वो प्रेग्नेंट थी। जब फिल्म रिलीज हुई तो हर कोई खुशियां मना रहा था, लेकिन काजोल के लिए ये जिंदगी का सबसे मुश्किल समय था। फिल्म रिलीज के बाद काजोल का मिसकैरेज हो गया। वो कई दिनों तक अस्पताल में भर्ती रही। कभी खुशी कभी गम के सेट पर हुए हादसे के बाद काजोल ने फिल्मों से ब्रेक ले लिया। पहले मिसकैरेज से उभरने के बाद काजोल ने हौसला बांधा और दोबारा फैमिली प्लानिंग शुरू की, लेकिन दूसरी बार भी उनका गर्भपात हो गया। काजोल काफी समय तक दो मिसकैरेजेस के सदमे में रही। कुछ समय बाद 20 अप्रैल 2003 को काजोल ने बेटी नीसा को जन्म दिया। 2009 में उनके घर बेटे युग का जन्म हुआ। मिसकैरेज का खुलासा खुद काजोल ने ह्यूमंस ऑफ बॉम्बे को दिए एक इंटरव्यू में किया था। मां बनने के तीन साल बाद काजोल ने आमिर खान के साथ हिट फिल्म फना से बॉलीवुड कमबैक किया। ये फिल्म सुपरहिट रही। कमबैक के बाद काजोल की फिल्में यू मी और हम और वी आर फैमिली फ्लॉप रही, जबकि 2010 में आई film my name is Khan बड़ी हिट साबित हुई। 2021 की त्रिभंगा से काजोल ने ओटीटी डेब्यू किया और हाल ही में उनकी web series the trial Disney plus Hotstar पर रिलीज हुई है। काजोल और अजय देवगन की शादी को 24 साल हो चुके हैं और आज दोनों एक खुशहाल पति पत्नी के रूप में अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे हैं। लेकिन एक समय ऐसा भी था जब दोनों का रिश्ता बिल्कुल खत्म होने वाला था। जी हाँ, खबरों के अनुसार जब अजय देवगन एक्ट्रेस कंगना रनौत के साथ film once upon a time in Mumbai की शूटिंग कर रहे थे, उस दौरान अजय और कंगना के बीच नजदीकियां बढ़ने लगी थीं। कहा जाता है कि जब इस बात की जानकारी काजोल को हुई तो उन्होंने अजय देवगन को छोड़ देने की धमकी दे दी, लेकिन बाद में दोनों ने बेहद समझदारी से इस बात को हैंडल किया और अपने रिश्ते के बीच आई गलतफहमी को दूर कर लिया। काजोल को समाज कल्याण से जुड़े कार्यों में काफी ज्यादा देखा जाता है और वो खाली समय में किताबें पढ़ना और कविताएं लिखना काफी पसंद करती हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। काजोल के बारे में आपके पास कोई और जानकारी है तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। ये वीडियो कैसा लगा जरूर बताएं। अगले वीडियो में मैं फिर फिल्मों, गीतों और फिल्मी हस्तियों से जुड़ी कोई नई कहानी या जानकारी लेकर हाजिर हो जाऊंगी। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।